चानी की शरीर का एक अद्रिश अंग है मन जो दिखाई नहीं देता, परूंत वही सबसे शक्तिशाली हिस्सा है शरीर का यह याद रखो कि मन शरीर का हिस्सा है, उसका आत्मा से कोई सन्बंद नहीं आत्मा यदि रत में बैठा हुआ रत का स्वामी है तो मन शरीर रूपी रत का सारथी है ये मन ही इंद्रियों के घोडों को इधर उधर भटकाता है कभी योवन के आवेश में यही चंचल मन मनुश्य को इस भ्रम्बे डाल देता है कि वो सर्व शक्तिमान है उस सब कुछ कर सकता है वो यहां का राजा है जिसके आगे हर कोई जुक जाने पर विवश है और जिसे हर कोई प्रान करता है जिस तरह दीपक की बाती को दीपक तले चुपा अंधेरा दिखाई नहीं देता उसी तरह जवानी को उसके पीछे चुपा बुढ़ापा और कमजोरी दिखाई नहीं देती परंतु जिब शरीर के दीपक में यौवन शक्ति का घी जल जल कर समाप्त होने लगता है और दीपक तले चुपा अंधेरा बढ़ने लगता है तो मनुष्य घबरा कर चिलाने लगता है मैं बीमार हूँ ये रोने का नाटक भी मन ही करता है हे अरजुन मनुष्य को मैं के घमंड की मदिरा पिला कर मधोस करने वाला पाखंडी केवल मन है